Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, अगर आपने smoothening, rebonding या Keratin करवाई है और करवाने के बाद आपके बाद बहुत ही बाल बहुत ही ज़्यादा झड़ रहे हैं, hairfall बहुत ज़्यादा हो रहा है, आपके बाल बहुत ही ज़्यादा पतले हो गए हैं, तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए जिससे कि आपके बाल पतले ना लगे, hairfall ना हो। Smoothening जब हम करवाते हैं ना तो हमारे बालों पर काफ़ी ज़्यादा केमिकल्स का यूज़ किया जाता है, जिससे हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा वीक होते हैं। उस टाइम तो हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा स्मूथ, सिल्की, स्ट्रेट लगते हैं, बट कुछ दिन बाद ही hairfall होना स्टार्ट हो जाता है। अगर हम अपने बालों की अच्छी केयर नहीं करेंगे तो हमारे बाल बहुत ही ज़्यादा डैमेज होंगे, स्प्लिट एंड की प्रॉब्लम होगी, hairfall की होगी, बाल इतने ज़्यादा थिन लगेंगे। तो ऐसे में आपको अपने बालों की बहुत अच्छी वाली केयर करनी है जिससे कि आपके बाल बिल्कुल स्मूथ, सिल्की, सॉफ्ट रहे। आप मुझे smoothening करवाए हुए काफ़ी टाइम हो चुका है, तो आप मेरे बालों की लुक देख सकते हैं कि मेरे बाल काफ़ी हद तक अच्छे हैं, कोई भी ऐसी प्रॉब्लम नहीं हुई है। स्प्लिट एंड hairfall की प्रॉब्लम थोड़ी बहुत हुई थी, तो ऐसे में मैंने अपने बालों की खास केयर की, अपने बालों का खास ध्यान रखा जिससे कि ये सारी प्रॉब्लम ख़त्म होगी। तो अगर आपने smoothening, rebonding या Keratin करवाई है तो आप भी अपने बालों की अच्छी केयर करें। आपको प्रोफेशनल प्रोडक्ट का यूज़ करना है, कोई भी नॉर्मल शैम्पू यूज़ नहीं करना है। सीरम का यूज़ ज़रूर करना है, लेंथ से इसे लगाना स्टार्ट करना है। कोई भी अच्छा वाला सीरम आप यूज़ कर सकते हैं। मैंने जब से smoothening करवाई है मैं स्ट्रिक्स का सीरम ही यूज़ कर रही हूँ, इसके रिज़ल्ट मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो smoothening करवाने के बाद ना आप कोई भी हेयर पैक का यूज़ नहीं कर सकते हैं। अगर आपको hairfall ज़्यादा हो रहा है, आपके बाल बहुत ज़्यादा पतले हैं ना, तो आप दही का यूज़ कीजिए। इसमें आपको कुछ भी ऐड नहीं करना है, सिंपल आपको दही लेना है, उसे आपको अपनी स्कैल्प पर लगाना है, लेंथ पर लगाना है। इससे ना तो आपको डेंड्रफ की प्रॉब्लम होगी और ना ही hairfall की प्रॉब्लम होगी और आपके बाल बिल्कुल स्मूथ, सिल्की, सॉफ्ट हो जाएंगे, क्योंकि दही ना एज अ कंडीशनर भी वर्क करती है। तो दही आप यूज़ कर सकते हैं, आपको इसमें कुछ भी मिक्स नहीं करना है। Keratin, smoothening, rebonding तीनों में आप दही का यूज़ कर सकते हैं। हफ्ते में एक बार आपको दही का यूज़ करना है। अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग दही का यूज़ कीजिए, बहुत ही अच्छे वाले रिज़ल्ट आपको देखने को मिलेंगे। दही के तो आप सबको पता है कि कितने अच्छे अच्छे फ़ायदे हैं। तो इसके अलावा गाइज़ हेयर वॉश करते टाइम ना आपको बहुत ज़्यादा गर्म पानी से नहीं हेयर वॉश करना है। अगर आप बहुत ज़्यादा गर्म पानी से हेयर वॉश करेंगे ना, इससे भी आपके बाल पतले होंगे, थिन होंगे, hairfall होगा। hairfall से तो आजकल हर कोई परेशान है। तो smoothening करवाते टाइम हमारे बालों पर काफ़ी ज़्यादा केमिकल का यूज़ किया जाता है। उस टाइम तो हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगते हैं, बट कुछ दिन बाद ही हमारे hairfall होने लग जाता है, स्प्लिट एंड की प्रॉब्लम होती है, डैंड्रफ होने लग जाता है, hairfall इतना ज़्यादा होता है।
तो ऐसे में आपको प्रोफेशनल प्रोडक्ट का यूज़ करना चाहिए। आप लॉरियल सीरी एक्सपर्ट के प्रोडक्ट यूज़ करके देखिए, ट्रस्ट मी गाइस, इतने अच्छे आपको रिजल्ट मिलेंगे। आपके जो डैमेज बाल है ना, उन्हें ये रिपेयर करेगा। इसका शैम्पू, सीरम, मास्क बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। तो जो मास्क है उसका आपको फिफ्टीन डेज़ में एक बार यूज़ करना है। सीरम का रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। शैम्पू की जो बहुत ही अच्छा लेदर करता है, बहुत कम क्वांटिटी आपको इसकी यूज़ करनी पड़ेगी। काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल तो ये प्रोडक्ट नहीं है, बट आप ऑनलाइन भी इसे बाई कर सकते हैं। कुछ ना कुछ अच्छे ऑफर्स में आपको ये प्रोडक्ट मिल जाएंगे, तो आपको ये वाले प्रोडक्ट ज़रूर ट्राई करने चाहिए। अगर आप ये वाले नहीं यूज़ करना चाहते तो आप मैट्रिक्स के यूज़ कर सकते हैं, बायोलाज के यूज़ कर सकते हैं, बट आपको सिर्फ प्रोफेशनल प्रोडक्ट का ही यूज़ करना है। इससे आपकी Smoothening बिल्कुल ठीक रहेगी, लंबे टाइम तक आपके बाल सिल्की रहेंगे, सॉफ्ट रहेंगे। मुझे ये वाले प्रोडक्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। इसके अलावा आप मैट्रिक्स के प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हैं, बायोलाज के प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हैं, या फिर जो आपके पार्लर जहाँ से आपने Smoothening करवाई है वो आपको जो रेकमेंड करे आप वो यूज़ कर लीजिए। बट आपको नॉर्मल शैम्पू कोई भी यूज़ नहीं करना है, नॉर्मल कंडीशनर यूज़ नहीं करना, जैसे कि क्लिनिक प्लस, डव, आयूर, ये सब शैम्पू यूज़ नहीं करने हैं। आपको सिर्फ प्रोफेशनल प्रोडक्ट का ही यूज़ करना है। अगर आप अच्छे वाले प्रोडक्ट यूज़ करेंगे तो आपके बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहेंगे, आपके बाल पतले नहीं होंगे, hair fall की प्रॉब्लम नहीं होगी। वैसे तो Smoothening वन ईयर के लिए निकल जाती है, बट वन ईयर में हमें बहुत कुछ फेस करना पड़ता है, हमारे hair fall बहुत ज़्यादा होने लग जाता है। हमारे घर में दो से तीन जनों ने Smoothening करवाई है, तो सबका एक्सपीरियंस मुझे है कि सबसे पहले तो hair fall होना स्टार्ट होता है। तो ऐसे में अच्छे प्रोडक्ट का यूज़ करना बहुत ज़रूरी है। सीरम को कभी भी स्किप मत कीजिए, सीरम का आपको हमेशा यूज़ करना चाहिए। सीरम से ना हमारे बालों में इंस्टेंट शाइन आती है, टेंगल्स नहीं बालों में पड़ते हैं और hair fall कम होता है। तो सीरम आपको ज़रूर यूज़ करना है, मास्क का यूज़ आपको ज़रूर करना है। आप चाहे तो कंडीशनर का यूज़ भी कर सकते हैं। गाइज़ इसके अलावा ना आपको वेट हेयर में कॉम्बिंग बिल्कुल भी नहीं करनी है। जब हमारे बाल वेट होते हैं तो काफ़ी ज़्यादा वीक होते हैं, तो वेट हेयर में आपको टेंगल्स रिमूव नहीं करने हैं, आपको अपनी फिंगर्स की हेल्प से टेंगल्स को रिमूव करना है। इसके बाद जब आपके बाल नेचुरली एयर ड्राई हो जाए फिर आपको सभी टेंगल्स को रिमूव करना है। सीरम का यूज़ करने के बाद आपको वेट हेयर में भी सीरम का यूज़ करना है और ड्राई हेयर में भी थोड़ा थोड़ा। ऐसे में टेंगल्स बिल्कुल भी नहीं पड़ेंगे और अगर टेंगल्स नहीं पड़ेंगे तो hair fall नहीं होगा, आपके बाल पतले नहीं होंगे। वेट हेयर हमारे काफ़ी ज़्यादा वीक होते हैं, इसीलिए वेट हेयर में कभी भी कॉम्बिंग नहीं करनी चाहिए। इन छोटी छोटी बातों का अगर आप ध्यान रखेंगे ना तो आपकी Smoothening, Keratin और rebonding काफ़ी लंबे टाइम तक चल सकती है। कम से कम दो से तीन साल तक भी आपके बाल बिल्कुल सॉफ्ट, सिल्की, स्मूथ, स्ट्रेट रहेंगे। अगर आप इन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखेंगे, आपके बालों में बेंड नहीं पड़ेगा, स्प्लिट एंड की प्रॉब्लम नहीं होगी।
तो गाइज़ अगर आपने smoothening, rebonding या Keratin करवाई है तो आपको सिर्फ इन बातों का ध्यान रखना है। सिर्फ इन बातों का ध्यान रखकर ही आप अपनी smoothening को लंबे टाइम तक चला सकते हैं। आपको कोई भी hair fall, split ends, dandruff, scalp infection ऐसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। हमें अपने बालों की अच्छी केयर करनी चाहिए। अगर हम अपने बालों की अच्छी केयर करेंगे तो हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी रहेंगे। होप गाइज़ आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। प्लीज़ गाइज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप नेक्स्ट कौन सी वीडियो देखना चाहते हैं, कौन से टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं। होप गाइज़ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को कर दें सब्सक्राइब। तो चलिए गाइज़ अब मैं आपको मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye.